हेलो दोस्तों, नमस्कार, मेरा नाम है रोहित कुमार, आपका स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पे। कक्षा 11 के लिए गणित पढ़ा रहे थे, रैखिक असमिकाएँ चल रही थी। यहाँ पे हमने प्रश्नावली में पहले जो प्रश्नावली हल कर ली थी, अभी प्रश्नावली 6.2 हल करना है। ncert की किताब से हम यहाँ पे पढ़ा रहे हैं चीज़ों को, और इसमें टोटल 10 सवाल हैं। करना क्या है कि असमिकाओं को आलेखीय विधि से द्विविमीय तल पर निरूपित करना है, यानी यक्स वाई तल पर। द्विविमीय मतलब दो जो यक्स वाई तल होता है उस पर निरूपित करना है, यानी कि जिसको कार्तीय तल भी कहते हैं आप निर्देशांक ज्यामिति में जिनको पढ़ कर रखे थे। तो ये टोटल 10 सवाल हैं, इन सभी को करना है, बारी बारी से हम सीखेंगे। यहाँ पे केवल 2 सवाल अगर हम सीख लेते हैं तो सभी चीज़ें बहुत आसानी से समझ में आ जाएंगी। वैसे मैं कोशिश करूँगा कि ज़्यादा से ज़्यादा सवाल मैं आपको बता सकूँ ताकि आपको कोई भी कन्फ्यूज़न ना रहे। तो प्रारंभ करेंगे पहले सवाल के साथ। चलिए देखते हैं ये सवाल क्या है, उसे करना कैसे है। जो क्वेश्चन है वो है अपने पास, पहला नंबर जो क्वेश्चन है वो x plus y less than 5 है। अब इसको हल करने के लिए ये असमिका है, ठीक है, दी गई असमिका, दी गई असमिका ये है, ठीक है। और यहाँ पे असमिका के का संगत समीकरण ऐसे लिख सकते हैं, संगत समीकरण, जो संगत समीकरण होगा यहाँ पे जो बराबर ये जो समीकरण का जो चिन्ह होता है उसी को हटा करके अपन यहाँ पे बराबर का चिन्ह लगा देते हैं। बस जहाँ पे ये बड़ा बराबर छोटा बड़ा जो कुछ दिया जाता है उसी को हटा करके हम यहाँ पे इसका समीकरण बना देते हैं। और समीकरण को बनाने के बाद हम इसमें से x और y के कुछ मान निकालेंगे, ठीक है। x के कुछ अलग से मान रख के y के कुछ अलग मान रख निकालेंगे ताकि हम इस कार्तीय तल में इसको रिप्रेजेंट कर सकें, ठीक है। और इसमें सबसे आसान तरीका जो होता है जो सवालों में हल करने के लिए आपको बताया जाता है, थोड़ा सा इसको बना लेते हैं। यहाँ पे y हो गया, यहाँ पे y dash हो गया। तो सबसे आसान सा तरीका होता है कि x अक्ष पे एक बिंदु लीजिए, y अक्ष पे एक बिंदु लीजिए, कहीं ना कहीं तो एक दूसरे को काटेंगे। तो x अक्ष पे जब बिंदु लेना है तो y बराबर आपको 0 रखना है, ठीक है। तो इसके समीकरण के हल हम यहाँ पे निकालना शुरू करते हैं। क्या होगा भाई, यहाँ पे हमने खींच लिया ये चीज़ें, यहाँ पे x y लिख लिया। देखेंगे एक बार यहाँ पे यहाँ वाला कोई बिंदु निकालना तो हम y बराबर 0 रख लेंगे, और y बराबर जब इसमें रखेंगे तो क्या मिलेगा, तो y बराबर जब 0 रख रहे हैं तो आपको x plus 0 बराबर 5 मिल रहा है, तो x बराबर आपको 5 दिखाई दे रहा है।
ठीक है, तो यहाँ पे 5 मिल जाएगा। और दूसरा बिंदु हमको यहाँ पे x बराबर 0 लेना है ताकि y पे कोई बिंदु मिल जाए, तो और इसके बाद कोई बिंदु नहीं लेना है, ये कुछ ज़्यादा ही बड़ा हो गया। तो आप यहाँ पे x बराबर 0 रख रहे हैं तो x बराबर आप 0 रखेंगे तो y plus 5 मिल जाए, y equal to 5 मिलेगा, 0 प्लस y equal to 5। यहाँ पे सेम चीज़, जहाँ पे x देखा वहीं पे 0 रख दिया और y equal to 5 हो गया। तो यहाँ पे y बराबर आपको 5 मिल रहा है, तो हमको क्या मिल गया, यहाँ पे 5 मिल गया। तो यहाँ पे हमको बिंदु मिल चुके हैं, इनको हम यहाँ पे ग्राफ में दर्शा देंगे। तो भाई यहाँ पे 1 हो जाएगा, 2 हो जाएगा, 3 हो जाएगा, यहाँ पे 4 हो जाएगा। और ये पेंसिल पटरी से बनाएंगे, ये हाथ से नहीं बनाने वाली चीज़ है। और यहाँ पे देखेंगे ये 1 2 3, यहाँ पे मान लेते हैं 0, सॉरी यहाँ वाला बिंदु क्या होगा, 0 5 होगा ये वाला बिंदु, और यहाँ वाला बिंदु क्या होगा, वो 5 0 होगा ये वाला आगे वाला बिंदु। ठीक है, बिंदुओं को दर्शा दिया। उसके बाद हमको एक लाइन यहाँ पे ड्रॉ करनी है, यानी इन बिंदुओं को हमको मिलाना है। तो इसमें दो कैटेगरी होती हैं, दो चीज़ें हमको समझनी होती हैं। अगर यहाँ पे असमिका में ये बराबर वाला चिन्ह साथ में रहता है, जैसे ये वाला चिन्ह मिल जाए और ये वाला चिन्ह मिल जाए जिसमें ये बराबर वाला चिन्ह दिखाई दे रहा है, तो वहाँ पे सीधी सीधी लाइन, मोटी सी लाइन खींची जाती है। ठीक है, सॉरी, ऐसा सीधी लाइन खींची जाती है। लेकिन अगर ऐसा रहे जहाँ पे बराबर का चिन्ह नहीं दिखाई दे रहा है, तो वहाँ पे हम पटरी रखकर ही उसको हम डॉट डॉट करके मिलाएंगे। याद रखिएगा, डॉट डॉट करके मिलाएंगे। और ये ख़राब जा रही है थोड़ी सी, ठीक है, पटरी से मैं खींचता हूँ तो सही जाते, तो ये आप डॉट डॉट करके मिलाएंगे। तो ऐसा मिला दिया। अब उसके बाद ये तो लाइन तो बन गई, लेकिन असमिका के लिए अभी जो पूरा उत्तर होना चाहिए वो नहीं मिला है। पूरा उत्तर क्या मैंने मतलब क्या है कि भाई यहाँ पे क्षेत्र आपको छायांकित करना होगा। ये लाइन इसका हल नहीं है, इसके दो पार्ट हो जाते हैं। देखिए ये इधर वाला एक हिस्सा हो गया, एक हिस्सा इधर वाला हो गया। रेखा जब खींचेंगे तो दो हिस्से बन जाएंगे। अब इस असमिका का जो हल होता है, ये लाइन नहीं होती, लाइन के एक तरफ वाला हिस्सा होता है या फिर दूसरी तरफ वाला हिस्सा होता है, क्योंकि उसके ढेर सारे हल होते हैं ना, इसी वजह से इधर वाला हिस्सा हल होगा या तो इधर वाला हिस्सा हल होगा। अब उसका हल समझने के लिए हमें क्या करना होगा, असमिका में ये दिखाई दे रहा है 0 0 बिंदु, एक ऐसा बिंदु लेना होता है जो इस रेखा पर स्थित ना हो। जैसे 0 0 इस रेखा पर स्थित नहीं है, इससे दूर है, तो हम ज़्यादातर अमूमन हम 0 0 ही रखते हैं। लेकिन कुछ मामले में अगर 0 0 ना रख पाएँ किसी स्थिति में, तब हम कुछ चीज़ें और रखते हैं, लेकिन ज़्यादातर मामलों में हम 0 0 रख करके काम चला लेंगे। तो यहाँ पे हम 0 रखते हैं, 0 0 रखते हैं। तो हम क्या करेंगे, असमिका में, अब असमिका में हम मूल बिंदु को यानी कि 0 0 रखने पर। जब हम ये 0 0 रखेंगे तो अगर ये असमिका को संतुष्ट करता है, जैसा असमिका क्या है, ये है, क्या है वो x plus y less than 5 था, यहाँ पे हम 0 रखेंगे प्लस 0 रखेंगे लेस देन 5, इन दोनों का योगफल कितना हो गया, 0 हो गया लेस देन 5। क्या ये समीकरण को संतुष्ट करता है, ये असमिका को संतुष्ट करता है? क्या 0 5 से छोटा है? हाँ ये छोटा है, यानी कि सत्य हो रही है बातें। जब ये सत्य हो रही हैं तो जिधर की ओर 0 0 है उधर की ओर रंग देंगे। मान लीजिए यहाँ पे कोई बड़ी गिनती मिल जाती है, यहाँ पे 1 2 3 4 4 तक या 4 तक मिल जाता तब हम सत्य रहता है, 5 मिल जाता तो सत्य नहीं होता, 6 मिल जाता तो बिल्कुल भी सत्य नहीं है। तो हम क्या करते हैं, दूसरी तरफ रंगते हैं, इधर की ओर रंगते हैं। लेकिन अभी हमारा सत्य हो रहा है तो हम इधर वाला हिस्सा हम रंग देंगे जिधर और मूल बिंदु है, तो ये हमारा उत्तर होगा। यानी इधर वाला पूरा क्षेत्र, इस लाइन से इस पार वाला पूरा क्षेत्र क्या होगा, इस समीका का असमिका का हल होगा। और इसको आलेखी विधि से निरूपित जो हमने करना था वो हमने कर दिया है। बस ये हो गया हमारा आंसर, ठीक है, तो यही हमारा आंसर होगा। ओके दोस्तों, यहाँ पे हमने दूसरी असमिका उठा ली है और इसको हल करेंगे। तो यहाँ पे असमिका के जो संगत समीकरण की बात करेंगे, ठीक है, वो क्या बन जाएगा अपना बराबर, ये वाला चिन्ह हटा के केवल बराबर रख दीजिए, तो 2x plus y is equal to 6, बस बराबर का निशान हमने रख दिया। अब यहाँ पे हल जो हम निकालेंगे वो हम क्या निकालेंगे, x बराबर एक बार 0 रख देंगे, एक बार y बराबर 0 रख देंगे, ताकि हमारा काम आसान रहे। बस इतना सा का हमें यहाँ पे करना है। तो x बराबर जब हमने 0 रखा है तो यहाँ पे 0 हो गया, 2 कम 0 मतलब 2 0 में 0 हो जाएगा। y बराबर क्या मिल जाएगा, 6 मिल जाएगा। y की जगह 6 रखेंगे, यहाँ पे नहीं, गलती ना कीजिएगा, या फिर यूँ समझिए कि हमने इसको जल्दी ही रख दिया, इसको नहीं रखना चाहिए था मुझे। 0 रख दिया तो 6 आ गया। और अगर हम यहाँ पे 0 रख देते हैं, 0 यहाँ पे रख देते हैं तो 2x बराबर 6 होगा, 2 से भाग देने के बाद क्या मिल जाएगा, 3 मिल जाएगा। बहुत ही आसान काम था तो हमने कर लिया, मुझवानी भी हो जाता है, बिल्कुल हो ही जाएगा। और यहाँ पे हमारा एक कार्तीय तल हमने यहाँ पे बनाना शुरू कर दिया। बाकी अपन एक्स वाई ये हो गया, एक्स डैश हो गया, यहाँ पे वाई हो गया, यहाँ पे वाई डैश हो गया है। अब 0 6 देखना है तो यहाँ पे 0 पे 6 ऊपर यहाँ पे कहीं मिल जाएगा 0, 6, ठीक है, ये हो गया एक बिंदु। और दूसरा हो गया 3, 0, यानी 3 पे जाके अब 0 पॉइंट, तो 3, 0 ये बिंदु हो गया, ठीक है। और अब आ जाती है बारी इनको मिलाने की। तो भाई अगर यहाँ पे आपको बराबर का निशान दिखाई दे रहा है तो आपको इसको मोटी लाइन है, ठीक है, इसको पटरी से बाकायदा से मिलाना है, ठीक है, बस इतना सिंपल सा बात समझ लीजिए। अगर यहाँ पे बराबर का निशान दिखाई दे रहा है तो यह सीधी लाइन मोटी सी खींचना है, अगर वो नहीं दिखाई दे रहा है तो डॉट डॉट खींचना है, बस सिंपल सी बातें हो गई। अब यहाँ पे 0 0 रखते हैं, ठीक है, असमिका में असमिका असमिका में 0 0 रखने पर मूल बिंदु की जगह रख रहे हैं भैया, दो यहाँ पे 2 गुणित 0 हो जाएगा प्लस y, y की जगह 0 हो जाएगा, लेस देन इक्वल 6 कह रहा है, तो यहाँ पे ये 0 हो गया प्लस 0 हो गया less than greater than equal 6 हो रहा है, यहाँ पे 0 ग्रेटर देन इक्वल 6। क्या ये 0 6 से बड़ा है? देखिए बड़ा का निशान इधर दिखाई दे रहा है। क्या 0 6 से बड़ा है? नहीं। क्या 0 6 के बराबर है? नहीं। असत्य हो रहा है ना भाई, बात ही असत्य हो रही है। तो इसका मतलब क्या है कि हमको इधर की ओर नहीं रंगना है, उसके अपोजिट डायरेक्शन में पूरा रंग देना है। बस इतना सिंपल सा तरीका होता है। सो यही आपका आंसर हो चुका है, बस बात खत्म। सो दोस्तों अब यहाँ पे बात करें तो तीसरा, चौथा, पांचवा, छठवां, सातवां, आठवां जो प्रश्न है सेम टू सेम वही कामों पे चलेगा और बहुत ही आराम से आप कर पाएंगे। इन छहों क्वेश्चन में अगर आपको अभी भी कोई तकलीफ हो रही है तो आप कमेंट कर दीजिएगा, मैं अगले वीडियो में आपको बता दूंगा। फिलहाल मैं 9th number question बता दूंगा, 10 उसी से रिलेटेड है। और यहाँ पे क्या करना है, कैसे करना है, बहुत ही सिंपल सा काम है। दी गई समीकरण क्या है ये आपको दिखाई दे रही है। इसको जो समीकरण बनेगा जो ठीक है संगत समीकरण बन रहा है वो क्या बन जाएगा, y equal -2 बन जाएगा। और इसका जो हल अगर आप निकालना शुरू करेंगे तो भाई आप क्या करोगे, यहाँ पे ऐसे बनाओगे और देखो x और y, अब x का मान कुछ भी रखो, ठीक है, 0 रखोगे तब पर भी -2 आएगा, 1 रखोगे ठीक है तब पर भी -2 ही आएगा। कुछ भी आप रख लो, +1 +2 -1 -2 रख दो, -2 ही आने वाला है क्योंकि x हमें दिखाई नहीं दे रहा है, ठीक है। ऐसी स्थिति में क्या हो गया, आप समझ ही रहे होगे, हमारा जो ग्राफ बनेगा वो क्या बनेगा, y बराबर -2, यानी y बराबर y वाली लाइन पे -2 जाने के बाद यहाँ पे अब x का मान +1 रखो, 5 2 3 कुछ भी रखो, यानी कि ये इसके समांतर जाने वाला है, ये ऐसे चला गया। ओके ठीक है, ये क्लियर हो गई बातें। अब क्या हो गया, यहाँ पे ये दिखाई दे गया, ये बिंदु से होकर जा रहा है, ये रेखा का समीकरण हो गया। अपन यहाँ पे पूरा अपन लिख लेंगे पूरी डिटेल, वो बात की बात अलग है। अभी यहाँ पे क्या है, 0 0 0 यहाँ पे दिखाई दे रहा है, हम इस पर रख करके 0 0 को चेक करेंगे क्या ये संतुष्ट करता है कि नहीं कर रहा है। तो असमिका में 0 0 बिंदु 0 0 रखने पर जब हम रखते हैं तो भाई यहाँ पे जहाँ पे y दिखाई दे रहा है वहाँ पे 0 रख दिया, क्योंकि x तो है नहीं तो 0 अकेले रख दिया, यहाँ पे माइनस लेस देन -2 ले दिया।
क्या 0 लेस देन है -2 से? क्या 0 छोटा है -2 से? गलत बात है भैया, -2 0 से भी छोटा होता है, उल्टी बात चल रही है। तो यहाँ पे क्या हो रहा है, असत्य हो रहा है। जब ये असत्य हो रहा है तो 0 0 की ओर हम नहीं रंगेंगे, उसके अपोजिट दिशा में हम रंगेंगे। तो ये हमने अपोजिट दिशा में रंग दिया, ये हमारा आंसर हो गया। यही सेम काम आप इसके साथ कर लीजिएगा, बहुत ही आसानी से उत्तर मिल जाएगा।